ठेरो यार ठेरो अराम से विनोद की पॉल के रहेंगे हम तो इन टुच्चे चीजों में जैसे भी कि खुदाई के वाइरल होने के आपार सफलता के बाद अब वाइरल हो रहा है यूटूब का एक कमेंट विनोद बिनोद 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 इस वर्ड ने और इस बिनोद ने इतना तहल का मचाया कि जो सब और सब वाले आते थे कमेंट करने वाले वो हवा की तरह उड़ गए उसके बाद में जो लोग कमेंट को लाइक करवाने के लिए आते थे वो गुद कमेंट कर रहे हैं बिनोद लेकिन सवाल ये है क्या आखिर ये बिनोद है कौन तो आपको बता दू कि बिनोद बिनोद है बिनोद बिपुल के बाप हैं बिनोद टेड़ी के मामा हैं वी इस बिनोद? बिनोद इस बिनोद क्वेश्चिन वी इस बिनोद? अंसर बिनोद विनोद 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 लो लिख दिया विनोद विनोद भाई जिन्दाबार विनोद is my girlfriend ए एक मिंट ये क्या था विनोद is my girlfriend ये लो ये हुवीना बात देदो अपने दिल को 50 ग्राम की थंड़क विनोद एक लड़की है और इतना ही नहीं किसी के साथ में पटी हुवी भी है खैर ये सब तो मजाग था अब आपको बताते हैं कि ये विनोद का चक्तर क्या है एक्चुल में एक यूटुब चैनल है जिसका नाम है शलेपॉइंट उसने एक विडियो डाला कि यूटुब के कमेंट किस किस टाइप के होते हैं अब दुनिया में कुछ ऐसे प्रानी पाय जाते हैं जिनको अपने नाम के अलावा कुछ नहीं आता ना आंग ना भांग बस जहां मिले कमेंट में घुसर दो अपना नाम तो ऐसे ही कुछ लोग होते हैं जो कहीं पे भी वीडियो देखते हैं और वो लोग अपना नाम बस कमेंट करते हैं उनको घंटा वर् Augen नहीं परता कि वीडियो अच्छा है या फिर टुच्या है वो बस अपना नाम लिखना जानते हैं कमेंट में और Slave Point ने इसी को उठा के दिखा दिया कि कुछी इस तरह के भी लोग होते हैं जो कि कुछ नहीं उनको मतलब नहीं होता कि हमारी वीडियो कैसी है बस उनको अपना नाम लिखना होता है कमेंट में अब इसको क्या हुआ कि काफि सारे लोगों ने मतलब एक बंदा था विनोद जो कि अपना नाम लिखता था कमेंट में और कुछ नहीं लिखता था तो इसी को Slave Point ने दिखाया था अब Slave Point ने जब इसको दिखाया तो अपने इंडिया में टैलेंट की कमी तो है नहीं अब काफि सारे लोग क्या कर रहे है कि कि किसी के विडियो में भी जा रहे है तो वहाँ पे एक कमेंट घुशेड रहे है बिनोद अब उनका नाम क्या है उन्हें घंटा फरक नहीं पड़ता अब वो लोग कमेंट कर रहे है सब लोग बिनोद और इसी तरह से बिनोद वाइरल होता जा रहा है इसके नाम से मीम बन रहे हैं काफी सारे चुटकुले जोक्स बगरा बन रहे हैं मतलब तरह-तरह की चीजे वीडियोज बन रही है तो बिनोद इसी तरह से वाइरल होता जा रहा है मतलब इल्लोजिकल क्योंकि अपने इंडिया में कुछ भी वाइरल हो सकता है आंक मिटका के लोग वाइरल हो सकते हैं और बहुत हार्ट करके वाइरल हो सकते हैं उसके बाद में फिर JCP की खुदाई वाइरल हो सकती है मतलब कुछ भी वाइरल हो सकता है एक हमारी वीडियो के अलावा हमारी वीड और दोस्तों आपको बता दो कि बिनोद कोई लड़की नहीं है वो तो बस कमेंट में किसी ने मजाक किया था तो मजाक मजाक में मैंने भी विडियो बना दिया और उसी मजाक में आप यहां तक आ गए और उसी मजाक में हमें मजा भी मिल गिया यह थी आज की वीडियो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आखिर बिनोध है कौन एक्चुल में बस एक कमेंट था जिसको लोगों ने उठा के हाइलाइट कर दिया और सब तरफ चाया हुआ है बस बिनोध तो इस तरह से मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और प्लीजर अगर वीडियो अच्छा लगा है न तो वीडियो को लाइक तो करो से करो साथ में एक कमेंट भी करना बिनोध तो बस मुझे अम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ में तब तक के लिए गुड़ बाई एंड थैंक्स पर वाचिंग और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके जाएगा एक सब्सक्राइब बटन को पपी दे कर जाएगा और घंटे को भी एक मुक्का दे कर जाएगा क्योंकि हम अपने चैनल में इंफॉर्मेशन के साथ में मस्ती भी परोस्ते रहते हैं